तो यार आज हम बात करेंगे लाफ स्टीम लैप्टाव के तो भई अगर आपने लाफ स्टीम करनी है यह वीडियो श्पेशली मैं आपके लिए बना रहा हूँ वीडियो को पूरा देखना स्केपड मत करना स्टार्ट करते हैं वीडियो लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से प अगर आपका बज़ेट दो लाग है एंड मैं आपको बताना जाता हूँ अगर आपका बज़ेट नभी अजार से कम है उसकी वीडियो मैंने पहले ही कियो मेरे चैनल पे आपको देखने को मिल जीए अगर आपने चाउड करने है आप जहूर कर सकते हो तो स्टार्ट करते हैं आपका बज़ेट नभी हजार से लेके एक लाग दस हजार तक हो जाता इस पराईज रेंजे में यार मैं ने रखहा दो लाग तो आपको बहुत ऐघने को मिल जाते हैं तो आपने लॉंग टाम को रखना एक के लिए perfect deal हो सकता, आपको 16 GB RAM मिल जाते है, 4 GB graphic card मिल जाएगा, उसके बाद भी आपको SSD देखने को मिलेगी, ठीक है, जो कि इसके plus point आ जाते है, आपको i5 भी मिल जाएगा, आपको i7 भी देखने को मिल जाएगा, end by last, इंके लिए perfect deal हो सकता, अगर आपने gaming last time करने है, आपके लिए perfect deal हो सकती है, अभी बात करते है, इसके main specification की थोड़ा से deeply में आपको बता देता हूँ, तो यह display की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की iPad level display, जो की 144 refresh rate के साथ आती है, processor की बात करूँ, आपको i5 जा i7 दोन उद में से मिल जाएगा, आपको i5 भी मिल जाएगा, i7 भी मिल जाएगा, आपने i7 क्यों जाना है, अगर आप जा सकते हो, अगर आपने 1660 Ti की हो जाना है, आप उसकी और भी जा सकते हो, अपको विन्टू 10 देखने को मिल जाएगा, बैंटरी की बातों को सकते हो, आपके लिए पूरा लुड़िड हो जाता है, अगर आपने लाइप स्ट्रिम करने हैं, आपके लिए सच में बहुत गुड डील हो जाकते हैं, अभी आगे बात करते हैं, नमबो वान की बात करूँ, नमबो वान पर यार मैंने रखा है, असूस रॉक जैप्रस G-4 इन को अगर इस लैप्टाप की बात करूँ, 2020 में सबसे जादा बिकने वाला एंड सबसे जादा पसंद की जाने वाला लैप्टाप, आपको 4.5 रैटिंग देखने को मिल जाती है, एमजोन पर पॉजिदी कमेंट देखने को मिलेंगे, प्लस इसके मतलब स्टालिस डिजान मिल जाते है, इसके कलर वगार, आप बहुत प्यारे देखने को मिल जाते है, इसकी खासत की बात करूँ, आपको anti-just cooling मिल जाते है, dual fan मिल जाते है, प्लस आपको backside में लाइटिंग सिस्टम मिल जाएगा, जो कि आप कस्तमाइज कर सकते हो, एंड भई, live stream के लिए बैसता है, गेमिंग के लिए बैसता है, गेमिंग, live stream के लिए बैसता है, वीडियो एक्टिंग के लिए बैसता है, कोई भी heavy software यूज़ करना है, आप इजली normally कर सो, तो आपको बहुत पसंद आने वाला है, अभी बात करते हैं, इसके main specification की ज़्यादा deeply नहीं बताँगा, वीडियो की length ज़्यादा बढ़ी हो जागी, अभी बात करते हैं, इसके main specification की, तो display की बात करूँ, तो यह display की बातों को 40 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की IPS anti-glate display है, प्रसेसर की बातों को AMD Ryzen 5 भी मिल जाएगा, 7 भी मिल जागा, storage की बातों को 8GB RAM भी मिल जाएगी, आपको 16GB RAM भी मिल जाएगी expendable आप कर सकते हैं, आपको 1TB SSD देखने को मिल जाएगा, ग्राफिक कार की बात करूँ, आपको Nvidia G4 RTX भी मिल जाएगा, GTX भी मिल जाएगा, आपको 20606GB के साथ 4 ग्राफिक जो ग्राफिक कार है, वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक हो परेनी सिस्तियों की बातों क मैंने आपको बता दिया, ASUS ROG Xebrus G420 के भी, प्लस मैं आपको ये भी बताना जाता हूँ, कि डिस्प्ले कॉल्टी दोनों की बहुत तगडी मिल जाती है, अगर मैं बात करूँ, ASUS ROG Xebrus G420 के साथ उसकी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, अगर मैं बात करूँ, ASUS ROG 10,000 के बज़र में दोनों देखने को मिल जागे, स्पैसिफिकेशन पूरे लोडेड मिल जाती है, अगर आपको बज़र लाख तक हो जाता है, इस प्राइज रेज में, मैंने फिर से दो लैप्टप रखिया है, ये दोनों लैप्टप भी आपको पूरे लोडेड मिल जाते 16GB RAM मिल जाएगी, 144 रिफ्रेश्ट दोनों में मिल जाएगी, anti-dust cooling दोनों में मिल जाएगी, dual fan anti-dust cooling वारा सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, ये gaming design में देखने को मिलते हो, उसके साथ, अगर आपने lab stream करनी है, gaming lab stream करनी है, आपके लिए दोनों laptop perfect deal हो सकते है, दोन 144 रिफ्रेश्ट के साथ आती है, आप प्रसेसर की बात करों, आपको i7 10th generation के साथ मिलता है, storage की बातों को 16GB RAM मिल जाएगी, expandable आपको 1TB HDD देखने को मिलती, plus 256GB आपको SSD देखने को मिल जाएगी, graphic card की बात करों, आपको Nvidia G4 RTX 20606GB मिल जाता है, बैटरी लाफ की बात करों, आपको 45 hours का बैटरी बैका मिल जाता है, प्राइस की बात करों, डिवाली फैस्टिवल में इसका प्राइस बहुत कम हुआ था, आपको 1,00,000 के बज़र में मिलता था, लेकिन अब भी इसका प्राइस ज्यादा हो गया, आपको 1,30,000 के बज़र में, इस सर्फ पर डेटर दे इसका बात करों, इसका बैटरी लाइस की बात करों, आपको 48 hours का बैटरी लाम मिल जाता है, इसका भी दिवाली फैस्टिवल में प्राइस बहुत गम हुआ था, आपको 92,000 के बज़र में देखने का मिलता था, लेकिन अब भी इसका प्राइस देखने को मिल लगा, एक आपको बहुत तगड़े मिलते हैं, अगर आप दिवाली फैस्टिवन में ले लेते हैं, अभी तो चलो वो चीज़ा आपने इसका प्राइस हुआ है, वह एक लाख दस लजार से लेके, एक लाख चालीस लजार के बज़र तक है, यह स्पैसिफिकेशन के साथ आपको देख आपको बज़र आपको बज़र दो लाख तक हो जाता है, इसका डिजान, इसकी बिल्ड क्वाल्टी प्लस इसकी डिस्प्ले क्वाल्टी के सासाथ आपको स्पैसिफिकेशन भी बहुत अग्रे मिल जाते हैं, अगर आपने बई गेमिंग करनी आपके लिए तो पॉफेक्ट के लिए इसको यूज करना आपके लिए भी बहुत ज्यादा सही डील हो सकते हैं, अगर मेरा बज़र भी दो लाख होता है, तो भाई मैं इस लैक्टॉप के और जाता है, विकोज बहुत तगरा मिल जाता है, अभी बात करते हैं, इसके में स्पैसिफिकेशन की मैं आपको थोड़ा सा डीपली बदा देता हूं, तो यह डिस्पली की बात हों को 15.6 फुल एस्टी प्लस डिस्पेश मिल जाती है, जो की एंटी गले आइप्ले इस डिस्पले है, जो की 300 रिफ्रेश के साथ आती, तो आप इंदाज़ा लगा सकते हैं, आपको जो डिस्पले को स्टोरेज की बात करूं, आपको 16GB RAM मिल जाती है, प्लस आप अपगरेड भी गहस हो कि आपको 1TB SSD देखने को मिलेगी, ग्राफिक कार की बात करूं, आपको 9DH, G4, RTX 20606GB मिल जाएगा, उप्रेदिन सिस्टें की बात को Windows 10 मिल जाती है, प्लस आपको MS Office देखने को मिलेगा इस Laptop के और जाना है, आप इस Laptop के और भी जा सकते हैं, तो यार, अभी मैंने आपको Top 5 Laptop बदा दिया है, हर एक प्राइस रेंज में, अगर आपका वरेडर 90,000 से लेके 2,00,000,000 है, इनवे से कोई भी Laptop आप ले सकते हो, आपने long time पेडर रखना है, लाप स्ट्रिम कर करने है, वीडियो एटिंग करने है, जा अगर आपने कोई भी हावी software यूज़ कर रहा है, आप इसली normally कर सकते हो, बहुत ज्यादा तगडे Laptop बता है, यार मैने आपको, तो यार, अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाते है करता हम, अगर आपको मेरी वीडियो चलिए यार अगरे वीडियो को लाइक करताना, कमेंट करताना, शीर करताना, दोस्तों के भी दोस्तों को भेद्तना, उनका भी गातना की चानल को कệcते है, सबस्क्कायब वीडियो को करते है, लाइक ए इस्तागराम फे पर कहले टोछ लिक बगर आई यrawdранा आपको दिस्क्रिप्छेन ब